जो सफ़र की शुरुआत करते हैं वो मंजिलों को पार करते हैं, जो सफ़र की शुरुआत करते हैं वो मंजिलों को पार करते हैं। एक बार चलने का हौसला तो रखो, मुसाफिरों का तो रास्ते भी इंतज़ार करते हैं, मुसाफिरों का तो रास्ते भी इंतज़ार करते हैं। नमस्कार साथियों, मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel competition community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे और इसके पहले के हमारे सभी वीडियोज़ को लगातार देखते हुए आ रहे होंगे और आप उससे लाभान्वित भी हो रहे होंगे। आइए, इसके पहले हमने आपको टेंस पार्ट वन पढ़ाया था। टेंस पार्ट वन में प्रेजेंट के ऐसे कुछ इंपॉर्टेंट रूल्स एंड कॉन्सेप्ट की चर्चा हमने आपके साथ करी थी, जिससे आपके एग्जाम में क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे। तो टेंस के जो बचे हुए पार्ट हैं, यानी कि जो पास्ट है, फ्यूचर है, कंडीशनल है, अब हम लोग इस डायरेक्शन में आगे बढ़ेंगे। तो टेंस के आगे आज के इस क्लास में हम लोग कुछ और नए इंपॉर्टेंट रूल्स एंड कॉन्सेप्ट की चर्चा करेंगे, जिससे आपके एसआई मेंस में क्वेश्चन के रहने की प्रबल संभावना है। तो आइए फटाफट आज के इस वीडियो सेशन की हम लोग शुरुआत करते हैं, लेकिन आगे बढ़ने के पहले आपको एक मैसेज देते चलें। आपके एसआई मेंस और ADEO का जो बैच है ये शुरू हो रहा है थर्टीन्थ ऑफ मार्च से। जी हाँ, बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप, थर्टीन्थ ऑफ मार्च से Competition Community के चारों सेंटर्स पे, चारों सेंटर्स यानी कि बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव, इन चारों सेंटर्स पे थर्टीन्थ ऑफ मार्च से ये बैचेज आ रहे हैं, जिसके सुबह के टाइम की जिसके सुबह का टाइम होगा सात से साढ़े नौ और शाम का टाइम होगा छः से साढ़े आठ। ठीक है, तो ये इसका टाइम स्लॉट था। अब इससे आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग शुरुआत करते हैं पास्ट की। ठीक है, देखिए पास्ट एंड डिफरेंट की हम शुरुआत करते हैं। पास्ट एंड डिफरेंट का जो आप स्ट्रक्चर बचपन से पढ़ते आ रहे हैं वो इस तरीके का था। अब इतने सारे स्ट्रक्चर्स आपको याद रखने की कोई ज़रूरत नहीं, आपको याद क्या रखना है ठीक से समझिएगा। पास्ट एंड डिफरेंट का सीधा मतलब है वर्ब का सेकंड फॉर्म। क्या मतलब है? पास्ट एंड डिफरेंट का सीधा मतलब होता है वर्ब का सेकंड फॉर्म, या या फिर और क्या पूछा जाएगा आपसे तो डिड, डिड के साथ क्या आना चाहिए, हमेशा और हमेशा आएगा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। जबकि आपके एग्जाम में जब क्वेश्चन आपको दिखाई पड़ेगा तो आप देखेंगे कि वर्ब के सेकंड फॉर्म के स्थान पे कोई और फॉर्म का यूज कर लिया गया है, या फिर डिड के साथ ये जो आता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, डिड के साथ क्या आता है, हमेशा और हमेशा आता है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। याद कीजिए हम जब आपको प्रेजेंट एंड डिफरेंट पढ़ा रहे थे इसके पिछले वाले क्लास में, लास्ट क्लास में, तो हमने आपको बताया था कि डू और डज के साथ क्या आता है भाई, तो डू और डज के साथ भी आता है हमेशा और हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, राइट। अब यहाँ से पास्ट एंड डिफरेंट को भी हम लोग शामिल कर लेते हैं। तो अब यहाँ से हम लोगों का कंक्लूजन ये निकलेगा कि डू, डज और डिड, डू, डज या डिड, इन तीनों के बाद हम लोग यूज करते हैं वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। कौन सा फॉर्म? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। और इस पैटर्न से डू, डज, डिड के साथ जो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आना चाहिए था, आप अपने एग्जाम में देखिएगा या किसी भी एग्जाम के प्रीवियस ईयर पेपर को आप उठा लें जिसमें इंग्लिश पूछा जाता है, तो आप उन सभी एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर पेपर्स में देखेंगे कि डू डज डिड के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म के स्थान पे किसी और फॉर्म का प्रयोग किया गया होता है। इससे बहुत ज़्यादा क्वेश्चन आपके एग्जाम में देखने को मिलते हैं। तो आपका एसआई मेंस का जो एग्जाम होने वाला है उसमें भी इससे एक आध क्वेश्चन रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। चलिए, तो इसको आप याद रखिएगा। अब यहाँ से फिर से हम एक बार रिपीट कर रहे हैं, पास्ट एंड डिफरेंट का सीधा मतलब हम लोग समझेंगे वर्ब का सेकंड फॉर्म कौन सा, वर्ब का सेकंड फॉर्म या डिड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, राइट। चलिए, अब इतना आपको कुछ भी याद रखने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, हम लोग डिड का यूज़ कहाँ करते हैं ये हम आपको बताते चले, जैसा कि आप बचपन से पढ़ते भी आ रहे हैं, स्ट्रक्चर में आप सामने देख भी पा रहे हैं। देखिए, डिड का प्रयोग हम लोग कब किए, जब सेंटेंस नेगेटिव हो गया, या डिड का प्रयोग कब करते हैं, जब सेंटेंस इंटरोगेटिव होता है। डिड का प्रयोग कब करते हैं, जब सेंटेंस हमारा इंटरोगेटिव होता है, ठीक है। कुल मिला के डिड का प्रयोग, डिड प्लस वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग हम लोग कब करते हैं, जब सेंटेंस इंट्रोगेटिव हो या नेगेटिव हो। कब हो, इंट्रोगेटिव हो या नेगेटिव हो, या इंट्रोगेटिव नेगेटिव दोनों हो, तो भी हम लोग डिड के साथ वर्ब के फर्स्ट फॉर्म का प्रयोग करते ही करते हैं। बात समझ में आ गई। चलिए, लेकिन यदि सेंटेंस इंट्रोगेटिव नहीं हो, नेगेटिव नहीं हो, यानी कि सिंपली वो कैसा हो, अफर्मेटिव हो, तो उसमें हम लोग सिर्फ और सिर्फ वर्ब के सेकंड फॉर्म का यूज करेंगे, राइट। चलते हैं यहाँ से आगे। अब सीधी बात करते हैं, चूंकि ऐसे स्ट्रक्चर पे हम लोगों से कोई भी क्वेश्चन पूछे नहीं जाते, ठीक है, डायरेक्टली स्ट्रक्चर आपसे पूछा नहीं जाता, ट्रांसलेशन आपसे पूछा नहीं जाता, तो जो पूछा जाता है उसकी तरफ हम अब आपको लेकर चलते हैं। अब ध्यान से देखिएगा, पास्ट एंड डिफरेंट में तीन चीज़ें आपसे पूछी जाती हैं। सबसे पहला क्या क्या पूछा जाता है भाई, तो सबसे पहला ये एक रूल जो अभी अभी हमने आपको बताया कि डिड के साथ क्या आएगा भाई, तो वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है। इससे एक क्वेश्चन आपके एग्जाम में रहेंगे ही रहेंगे, ठीक है। चलिए दूसरा देखिए, दूसरा क्या पूछा जाता है भाई, दूसरा कॉन्सेप्ट है कि यदि किसी भी सेंटेंस में, यदि किसी भी सेंटेंस में कोई भी पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ हो, क्या लगा हो, कोई भी भूतकाल सूचक शब्द। अब ये भूतकाल सूचक शब्द क्या होता है भाई, भूतकाल का मतलब भूत मत समझ लेना भाई, भूत प्रेत वाली बात हम नहीं कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि हम कोई मैजिशियन नहीं, हम कोई जादूगर नहीं है और ना ही कोई हम तांत्रिक है। हम सिंपली आप ही की तरह इंसान हैं, आपको पढ़ाने का काम करते हैं, आपके सफलता को सुनिश्चित करने में थोड़ी बहुत अपना कंट्रीब्यूशन देने का हम प्रयास करते हैं, ठीक है। चलिए देखिए ये है क्या, हम आपको बता क्या रहे थे। भूतकाल सूचक शब्द, जैसे भारत कब आज़ाद हुआ भाई, उन्नीस सौ सैंतालीस में, 1947 में भारत आज़ाद हुआ। तो 1947 ये बताइए पास्ट का समय है कि प्रेजेंट का या फ्यूचर का, किसका है भाई, तो ये पास्ट का समय। अभी कौन सा साल चल रहा है, 2023 चल रहा है, 2023 चल रहा है, ठीक है। हम 2050 की बात करें, 2060, 2070 की बात करें, ठीक है, तो ये क्या होगा, ये होगा हमारा फ्यूचर का टाइम। अब भी 2023 की बात करें तो ये हो गया हमारा कौन सा टाइम हो गया, ये हो गया हमारा प्रेजेंट का टाइम, ठीक है। 2022 की बात कर ले तो ये रिसेंट पास्ट हो गया, ठीक है।
चलिए, तो रिसेंट पास्ट वाले को छोड़ दीजिए, सिंपली हम बात कर रहे हैं पास्ट की। तो कोई भी भूतकाल सूचक शब्द, जैसे दो दिन पहले, चार दिन पहले, चार साल पहले, बचपन में हम खेला कूदा करते थे, बचपन में हम कंचे से खेला करते थे, बचपन में लट्टू घुमाया करते थे, वगैरह वगैरह, ठीक है। तो इस तरीके का कोई भी भूतकाल सूचक शब्द लगा हुआ हो किसी भी वाक्य में, तो उस वाक्य को आपको किस में रखना है, उस वाक्य को आप रखेंगे पास्ट एंड डिफरेंट में। और पास्ट एंड डिफरेंट का सीधा मतलब है या तो वर्ब का सेकंड फॉर्म या डिड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ठीक है दोस्तों। आइए इसको नोट करते हैं हम लोग। तो रूल नंबर टू हमारा क्या है कि यदि किसी भी सेंटेंस में कोई भी पास्ट कोई भी पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड लगाओ, क्या लगाओ, कोई भी पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ हो, तो वो सेंटेंस किस में चला जाएगा, पास्ट एंड डिफरेंट में चला जाएगा, ठीक है। उसको कहाँ रखेंगे हम लोग, तो उसको रखेंगे पास्ट एंड डिफरेंट में। कहाँ रखेंगे, उसको रखेंगे हम लोग पास्ट एंड डिफरेंट में, राइट। बात समझ में आ रही है, बात समझ में आ रही है। अगला पॉइंट, तीसरा पॉइंट जिसे आपके सभी एग्जाम्स में क्वेश्चन देखने को मिलेगा। अब ये पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड का कुछ एग्जाम्पल ले लें ताकि आपको समझने में थोड़ी सी सुविधा हो। जैसे जो सबसे ज़्यादा आपके एग्जाम में देखने को मिलता है वो होता है येस्टरडे। क्या मिलता है आपको, तो येस्टरडे मिलता है, अगो मिलता है, ठीक है। इस तरीके का और कोई भी वर्ड हो सकता है। जैसे अभी एक वर्ड हम आपको बता रहे थे 1947, 1947 वगैरह वगैरह, ठीक है। इस तरीके का कोई भी वर्ड हो सकता है। अगला रूल क्या है भाई, देखिएगा कि कोई भी सेंटेंस हो, एक बड़ा सा सेंटेंस आपको दिया हुआ हो सकता है, उसमें दो छोटे छोटे सेंटेंसेस आपको दिखाई पड़ सकते हैं। तो सेंटेंस का मतलब क्या होता है, सेंटेंस का मतलब subject plus verb plus object नहीं होता है दोस्तों, ठीक से समझिएगा। देखिए बचपन से हम सबों को पढ़ाया गया कि सेंटेंस का मतलब क्या होता है, तो सेंटेंस का मतलब होता है subject plus verb plus object, जबकि हमेशा ऐसा नहीं होता, क्योंकि बहुत सारे ऐसे सेंटेंस आपको मिलेंगे जिसमें सब्जेक्ट आपको दिखाई नहीं पड़ेगा, बहुत सारे ऐसे सेंटेंस आपको मिलेंगे जिसमें ऑब्जेक्ट दिखाई नहीं पड़ेगा, और बहुत सारे ऐसे सेंटेंस आपको मिलेंगे जिसमें सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों एक साथ प्रेजेंट नहीं होगा। उसमें क्या दिखाई पड़ता है, तो आपको केवल और केवल वर्ब दिखाई पड़ता है। ऐसे सेंटेंस को हम लोग क्या कहते हैं, ऑर्डर वाला सेंटेंस कहते हैं। इसी को कहते हैं कमांड। क्या कहते हैं, इसी को कहते हैं कमांड, इंपरेटिव सेंटेंस कहते हैं, ठीक है। कमांड का मतलब आदेश, इंपरेटिव का मतलब आदेश, दोनों एक ही बातें हैं, शब्द केवल अलग अलग है, ठीक है। बात समझ में आ रही है। तो यहाँ से निष्कर्ष ये निकलता है कि सेंटेंस हम लोग किसको कहते हैं, सेंटेंस उसको कहते हैं जो कैपिटल लेटर से शुरू होता है। किसको, सेंटेंस हम लोग उसको कहते हैं जो किसी भी कैपिटल लेटर से शुरू होता है और फुल स्टॉप पे जाके खत्म हो जाता है। किस पे, कैपिटल लेटर से शुरू होगा और फुल स्टॉप पे जाके खत्म हो जाएगा। जैसे अब आपको हमारी बातों पे यकीन नहीं आ रहा होगा, तो अब यकीन के लिए ये एक एग्जाम्पल ले लीजिए, गेट आउट। जरा ध्यान दीजिए, इस सेंटेंस में कोई सब्जेक्ट है क्या, नहीं है। कोई ऑब्जेक्ट है क्या, नहीं है, ठीक है। सब्जेक्ट अंडरस्टूड, ऑब्जेक्ट अंडरस्टूड, ठीक है। अब जरा ध्यान दीजिएगा, यहाँ आपको दिखाई क्या दे रहा है, तो ये गेट क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। क्या है, ये है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ठीक है।
अब आपको यहाँ पे दिखाई क्या दे रहा है, ये दिखाई दे रहा है आपको वर्ब। तो ये भी एक सेंटेंस है, यही है इंपरेटिव सेंटेंस। इसी को बोलचाल में हम लोग कहते हैं आदेशात्मक वाक्य। क्या कहते हैं, ऑर्डर वाला सेंटेंस कहते हैं बोलचाल के भाषा में। बात समझ में आ रही है? तो अब आपको यहाँ से सीखना ये है कि कोई भी सेंटेंस हो, क्या हो, कोई भी सेंटेंस हो, तो उस सेंटेंस में आपको कभी-कभी सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट दिखाई नहीं पड़ सकता है। सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट दोनों का दोनों वहाँ पे एब्सेंट हो सकता है, किंतु वर्ब तो दिखाई पड़ेगा ही पड़ेगा। तो कुल मिला के हमारे कहने का मतलब ये है कि यदि कहीं भी आपको कोई भी दो सेंटेंस दिखाई दे तो दो सेंटेंस होगा तो आपको उसमें सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट दिखाई पड़े या ना पड़े, कम से कम एक एक वर्ब तो दिखाई देंगे। तो दो सेंटेंस है तो एक वर्ब पहले सेंटेंस का, दूसरा वर्ब दूसरे सेंटेंस का, दो वर्ब तो होंगे, ठीक है। और देखिए टेंस में दरअसल हम लोग पढ़ते क्या है, तो टेंस में हम लोग कुछ नहीं पढ़ते, सिर्फ फॉर्म्स ऑफ वर्ब को पढ़ते हैं। किसको? वर्ब का जो फॉर्म्स होता है, first form, second form, third form, fourth form और फिफ्थ फॉर्म, वर्ब के ही जो पांच फॉर्म होते हैं ना, इसी को हम लोग पढ़ते हैं टेंस में, ठीक है। इसके अलावा और कुछ भी हम लोग नहीं पढ़ते हैं, ठीक है। चलिए, तो दो सेंटेंस हो, दोनों सेंटेंस पास्ट का हो, ठीक है, या एक बड़ा सा सेंटेंस हो उसमें दो छोटे छोटे दो सेंटेंस हो, ठीक है। तो सेंटेंस होगा तो वर्ब होगा, सेंटेंस होगा तो वर्ब होगा। बात समझ में आ गई। अब यहाँ पे समझना ये है कि यदि किसी भी सेंटेंस में किसी भी सेंटेंस का ये जो पहला वर्ब है, पहला वर्ब यदि पास्ट में हो, कहाँ पे हो, पहला वर्ब यदि पास्ट में हो, तो इसके बाद जितने भी वर्ब आएंगे अब सबको रखना होगा आपको पास्ट में ही। कहाँ रखना होगा, सबको रखना होगा पास्ट में, ठीक है। लेकिन ये रूल एक जगह अप्लाई नहीं होता है। कहाँ पे अप्लाई नहीं होता ये भी सीख ले भाई। ये रूल नंबर फोर हम बोलते हैं। यदि किसी भी सेंटेंस का पहला वर्ब पास्ट में हो, किसी भी सेंटेंस का पहला वर्ब कहाँ हो, पास्ट में हो, लेकिन इसके बाद जो यहाँ पे वर्ब आया हो ये यदि यूनिवर्सल ट्रुथ को एक्सप्रेस करता हो, किसको, यूनिवर्सल ट्रुथ को बता रहा हो, यूनिवर्सल ट्रुथ जो हमने आपको पिछले क्लास में बताया था, जो कभी बदलता नहीं है, ऐसा वाला अगर यहाँ पे कोई भी वर्ब हो, चाहे कोई भी यहाँ पे सेंटेंस हो, तो इस पे इसका कोई इम्पैक्ट नहीं होता। अर्थात यहाँ पे रूल नंबर थ्री में हमने आपको पढ़ाया कि यदि पहला वर्ब पास्ट होगा तो इसके बाद आने वाले सारे वर्ब रहेंगे पास्ट में, लेकिन यदि पहला वर्ब पास्ट में हो और इसके बाद आने वाला वर्ब किसी यूनिवर्सल ट्रूथ को रिप्रेजेंट करता हो, यूनिवर्सल ट्रूथ को बता रहा हो, तो ये प्रेजेंट एंड डिफरेंट में ही लिखा जाएगा। अर्थात यहाँ पे वर्ब की फर्स्ट फॉर्म या वर्ब की फिफ्थ फॉर्म का ही प्रयोग किया जाएगा। बात समझ में आ गई। चलिए अब इन सभी रूल्स को सीखने समझने के बाद इन पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं और देखते हैं कैसे क्वेश्चन को बनाया जाता है, कैसे क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। आइए इनकी चर्चा हम करते हैं। यहाँ पे देखिए इस सेंटेंस में यहाँ पे ये क्या आपको दिखाई दे रहा है, येस्टरडे। येस्टरडे क्या है भाई, भूतकाल सूचक शब्द है। तो हमने आपको क्या बताया, यदि किसी भी सेंटेंस में कहीं भी कोई भी पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ हो तो वो वाक्य किस में लिखा जाएगा, उस वाक्य को हम लोग लिखेंगे पास्ट एंड डिफरेंट में। कहाँ लिखेंगे, पास्ट एंड डिफरेंट। और पास्ट एंड डिफरेंट का सीधा मतलब है वर्ब का सेकंड फॉर्म या डिड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आए।
आइए चेक करते हैं। यहाँ देखिए चिल्ड्रन लिखा हुआ है, ठीक है भाई, सब्जेक्ट है। अब ये क्या लिखा है, ओपन्स। ओपन्स क्या है, ये है वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। क्या है, वर्ब के फर्स्ट फॉर्म में एस लगा हुआ है, ठीक है, तो ये हो गया वर्ब का फिफ्थ फॉर्म। जबकि इसको किसमें होना चाहिए, इसको होना चाहिए वर्ब के सेकंड फॉर्म में। आ जाइए ढूंढ लीजिए। ये देखिए सेंटेंस इंप्रूवमेंट का क्वेश्चन है। इसमें आपको क्या करना है, ओपन से लेके डोर तक के पार्ट में यदि ग्रामर में कहीं कोई गलती है तो उसके बदले आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है, और यदि इस अंडरलाइन किए गए पार्ट में कहीं कोई गलती नहीं है तो आपका आंसर होगा नो एरर वाला, ठीक है। लेकिन यहाँ पे नो एरर का या नो इंप्रूवमेंट का कोई ऑप्शन नहीं है, नहीं है तो हमें क्या करना होगा, इसके बदले जो भी करेक्ट ऑप्शन हो सकता है उसे हमें यूज़ करना होगा। तो यहाँ देखिए सेल will का यूज़ कर लिया गया। सेल will का यूज़ कहाँ करते हैं हम लोग, सेल will का यूज़ हम लोग करते हैं सिर्फ और सिर्फ फ्यूचर में, ठीक है। तो अब यहाँ पे चाहिए था पास्ट, ये दिखा रहा है फ्यूचर, ये होगा नहीं। यहाँ पे देखिए ओपन द डोर, ओपन क्या है, ओपन है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यानी कि प्रेजेंट इंडिफरेंट, जैसा कि यहाँ पे आप देख पा रहे हैं वर्ब का फिफ्थ फॉर्म यानी कि प्रेजेंट इंडिफरेंट, ठीक है। तो ये भी गलत और ये भी गलत हो गया, ठीक है, और ये भी गलत हो गया। यहाँ देखिए विल ओपन, ये भी गलत हो गया, ये भी सेल will आ गया, यानी ये भी फ्यूचर की बात कर रहे हैं, ये भी गलत हो गया। अब ये ओपन आपको दिखाई दे रहा है, ओपन क्या है, ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। अच्छा, तो हमें तो इसी की इंतजार थी, हमें किसकी जरूरत थी, हमें वर्ब के सेकंड फॉर्म की ही जरूरत थी, इसलिए इस क्वेश्चन का आंसर हो गया हमारा ऑप्शन नंबर डी। बात समझ में आ गई दोस्तों, आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। देखिए आपका अगला क्वेश्चन क्या कहता है, अगला क्वेश्चन कहता है they did not eat anything yesterday. देखिए सबसे पहले यहाँ पे क्या लग गया, येस्टरडे लग गया। येस्टरडे लग गया मतलब क्लियर हो गया कि इस सेंटेंस को कहाँ रखना है, पास्ट एंड डिफरेंट में रखना है। और पास्ट एंड डिफरेंट का सीधा मतलब है या तो वर्ब का सेकंड फॉर्म या डिड के साथ वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। अब चेक कीजिए यहाँ पे, ये देखिए डिड लगा हुआ है, ठीक है, डिड के साथ यहाँ पे नॉट भी लगा हुआ है, ठीक है, नॉट से कोई फर्क नहीं पड़ता, डिड है। अभी देखिए एट क्या होता है, तो ये होता है वर्ब का सेकंड फॉर्म, जबकि हमने आपको क्या बताया, डिड के साथ हमेशा और हमेशा आपको क्या यूज करना है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करना है। तो इट के स्थान पे हमें करेक्ट आंसर के रूप में क्या लिखना होगा, इट लिखना होगा। अब देख लीजिए डिड के साथ इट वाला कहीं ऑप्शन है, यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है, ये देखिए डज है, डज के साथ इट होगा नहीं, नो सब्स्टिट्यूशन होगा नहीं। क्यों नहीं होगा, क्योंकि ये अंडरलाइन किया हुआ पार्ट सेंटेंस इंप्रूवमेंट का जो पार्ट है ये पहले से ही गलत है, तो पहले से गलत है इसलिए ये हमारा ऑप्शन होगा नहीं। ये देखिए हैडंट एट का यूज़ हम करेंगे नहीं, क्योंकि हैव फैमिली के साथ, हैव फैमिली का मतलब क्या होता है, हैव फैमिली का मतलब है हैव, हैड, हैड, हैविंग और हैज, जो आगे हम आपको पास्ट परफेक्ट में बताएंगे भी लिख के, ठीक है। तो यहाँ देखिए हैड के साथ क्या आता है, हैव फैमिली के साथ ही वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, और ये क्या लिखा हुआ है, ये एट क्या होता है, ये होता है वर्ब का सेकंड फॉर्म, तो ये ऑलरेडी इनकरेक्ट है। तो ये गलत, ये गलत, ये गलत, सही क्या बचा, सही एक ही ऑप्शन है, ऑप्शन नंबर सी। इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है दोस्तों, अगला क्वेश्चन है she has returned from Delhi a month ago. देखिए एक महीना पहले, अगो यानी कि पहले, एक महीना पहले जो काम हो गया ये चला गया पास्ट में। कहाँ चला गया, ये चला गया पास्ट में, ठीक है। अब पास्ट में चला गया तो इसका क्लियर इंडिकेशन है कि ये सेंटेंस किस में रहेगा, ये रहेगा पास्ट एंड डिफरेंट में, और पास्ट एंड डिफरेंट में हैज हैव का यूज नहीं किया जाता।
ठीक है। तो अब यहाँ पे क्या चाहिए, यहाँ पे चाहिए वर्ब का सेकंड फॉर्म। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, सिंपली इस हैज़ को यहाँ से रिमूव कर देंगे। तो ये जो रिटर्न है ये यहाँ पे हैज़ ऐप के साथ लगा, इसलिए ये यहाँ पे काम कर रहा है थर्ड फॉर्म का। हैज़ ऐप को रिमूव कर देंगे तो यही काम करेगा सेकंड फॉर्म का, ठीक है। आ जाइए चेक करें, ये देखिए वॉज रिटर्न्ड, ये आ गया वॉज रिटर्न्ड। वॉज रिटर्न का मतलब ये चला गया पैसिव में, तो यहाँ पे पैसिव की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है, क्योंकि ये जो सी नाम का सब्जेक्ट है ये खुद ही लौटा है भाई दिल्ली से, ठीक है। तो लौटने का काम इसने खुद किया, ना कि इसको लौटा दिया गया है। यदि इसको लौटा दिया गया होता तो हम लोग यूज़ करते वॉज रिटर्न, तो ये होगा नहीं। अंडरलाइन क्या हुआ पार्ट ऑलरेडी इनकरेक्ट है, गलत है, इसलिए नो सब्स्टिट्यूशन रिक्वायर्ड हमारा आंसर हो नहीं सकता। यहाँ देखिए वुड के साथ रिक्वायर्ड आ गया, ये होगा नहीं। क्यों नहीं होगा? क्योंकि वुड के साथ वुड हो या कोई भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब हो, उसके साथ हमेशा और हमेशा क्या आता है, हमेशा और हमेशा हम लोग उसके साथ यूज करते हैं दोस्तों वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। कौन सा फॉर्म? वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। जैसे do does did के साथ हमेशा और हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, वैसे ही कोई भी मॉडल ऑक्सिलरी वर्ब हो उसके साथ भी यूज करते हैं हमेशा और हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, ठीक है। तो ये भी इनकरेक्ट हो गया। अब ये बचा हमारा रिटर्न। रिटर्न क्या है भाई? तो ये हो गया वर्ब का सेकंड फॉर्म। अच्छा, इसी की हम लोगों को जरूरत थी। क्यों जरूरत है? क्योंकि यहाँ पे अगो लगा हुआ था। तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर क्या बनेगा? इस क्वेश्चन का आंसर बन जाएगा ऑप्शन नंबर डी। क्या बनेगा? ऑप्शन नंबर डी बनेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं दोस्तों, देखते हैं अगले क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन देखिए, he didn't called me in the last week. ये देखिए लास्ट वीक, पिछले वीक की बात कर रहा है, पिछले सप्ताह की बात कर रहा है, जो बीत गया समय उस समय की बात कर रहा है, यानी कि ये पास्ट का इंडिकेटिंग वर्ड है, ये पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड है, इसलिए इस सेंटेंस को रखना होगा पास्ट इंडिफरेंट में। पास्ट इंडिफरेंट में तो यहाँ पे देखिए डिड लगा हुआ है। अब डिड के साथ क्या आता है? तो डिड के साथ हमेशा और हमेशा वर्ब का फर्स्ट फॉर्म यूज करना है। और यहाँ पे देखिए कॉल्ड लिखा हुआ है, तो कॉल्ड लिखा है तो ये गलत हो गया। अब इस क्वेश्चन में हम लोगों को करना क्या था? इस क्वेश्चन में हम लोगों को एरर बताना था कि किस पार्ट में एरर है, किस पार्ट में एरर है, किस पार्ट में गलतियां हैं। तो कॉल्ड वाला पार्ट आप ढूंढ लीजिए, ये देखिए कॉल्ड वाला पार्ट यहाँ पे लिखा है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर सी। क्या बनेगा दोस्तों? इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से। अगला क्वेश्चन है the manager did not gone. फिर से वही बात है, यहाँ पे देखिए आपको डिड दिखाई दे रहा है, डिड के साथ क्या लिखा हुआ है? गॉन। गॉन क्या होता है भाई? गो वेंट गॉन, यानी कि गॉन क्या होता है? गॉन होता है वर्ब का थर्ड फॉर्म। और डिड के साथ वर्ब का कौन सा फॉर्म यूज करना है? तो डिड के साथ हमेशा यूज करना है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म। तो क्या करेंगे, गॉन के जगह पे हमें करेक्ट आंसर के रूप में क्या लिखना होगा? गो लिखना होगा। इस क्वेश्चन में भी हम लोगों को गलतियां बतानी थी, कहाँ पे एरर है। और इस क्वेश्चन में भी देखिए ये पास्ट इंडिकेटिंग वर्ड लगा हुआ है, ठीक है। अब आ जाइए, तो ये वाला ऑप्शन ढूंढिए, गॉन कहाँ पे लिखा है? तो गॉन यहाँ पे लिखा है। गॉन कहाँ लिखा है? ऑप्शन नंबर ए में। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हमारा क्या बनेगा? करेक्ट आंसर हमारा बनेगा ऑप्शन नंबर ए, क्योंकि ए में ही गलती थी, गॉन के स्थान पे गो लिखना होगा।
नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, he allowed his son to drive but he warn. अब देखिए बट ही वॉर्न, यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, ये देखिए ये पहला सेंटेंस है, ये पहला वर्ब है, ये देखिए ये पहला वर्ब है, ठीक है। आगे बढ़िए, देखिए दूसरा वर्ब कौन सा है भाई। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में आएगा सर ये भी तो है, ये भी तो वर्ब है, ड्राइव का मतलब होता है चलाना, ये भी तो वर्ब है। बेटा आप इसको याद रखना, ये देखो टू के साथ लगा हुआ है, तो टू के साथ क्या आता है, टू के साथ हमेशा और हमेशा क्या आता है, वर्ब का फर्स्ट फॉर्म आता है, कुछ केसेस को छोड़कर। और वो केसेस कौन सा है भाई, तो वो केसेस है जीरंड का। कौन सा केस है वो, तो वो केस है जीरंड का, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो वो केस है जीरंड का, वहाँ पे टू के साथ वर्ब की आईएनजी फॉर्म भी आती है, ठीक है। तो उसको छोड़ दीजिए, उसको हम लोग अलग से पढ़ेंगे अपने क्लासेस में, ठीक है। वो लंबा सा थोड़ा सा कंफ्यूजन से भरा हुआ टॉपिक है, तो उसको पाँच मिनट में समझा पाना संभव नहीं है, तो उसको हम लोग छोड़ते हैं। अब देखिए दूसरा वर्ब, इसके अलावा आप ऐसे इसको याद रख सकते हैं कि टू के बाद क्या रखना है, तो टू के बाद रखना है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, और टू के बाद ये वर्ब का फर्स्ट फॉर्म लगा हुआ है, तो इस पार्ट में कहीं कोई एरर संभव ही नहीं है, इसमें कहीं भी कोई भी परिवर्तन आपको नहीं करना, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ये देखिए वॉर्न, वॉर्न क्या है भाई, तो ये भी वर्ब है। अब जरा ध्यान दीजिए, हमने आपको क्या बताया था, कहीं भी किसी भी सेंटेंस में जो पहला वर्ब हो, पहला वर्ब यदि पास्ट में हो तो अलाउड क्या है, वर्ब का सेकंड फॉर्म, यानी कि ये चला गया पास्ट में। तो किसी भी सेंटेंस का पहला वर्ब पास्ट में हो तो उसके बाद आने वाले सारे वर्ब कहाँ लिखे जाएंगे, उसके बाद आने वाले सभी वर्ब्स को हम लोग रखेंगे पास्ट में। कहाँ पे रखेंगे, पास्ट में रखेंगे। इसलिए इस क्वेश्चन में ये जो वॉर्न है ये गलत हो गया। क्यों? क्योंकि यह है वर्ब का फर्स्ट फॉर्म, तो इसके स्थान पे हमें क्या लिखना होगा, इसके स्थान पे हमें लिखना होगा वॉर्न। क्या लिखना होगा, वॉर्न लिखना होगा, जो होगा वर्ब का सेकंड फॉर्म, ठीक है। तो इस वॉर्न वाले ऑप्शन को ढूंढ लीजिए, ये कहाँ पे लिखा है, यहाँ पे लिखा है। तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर बना आपका ऑप्शन नंबर डी। चलते अगले क्वेश्चन में। अब अगला क्वेश्चन है हम लोगों के पास। अब अगला आपके लिए एक इन्फॉर्मेशन है बीच में। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे पास्ट परफेक्ट को। किसको पढ़ेंगे, तो अब इसके बाद हम लोगों को पढ़ना है पास्ट परफेक्ट को, ठीक है। पास्ट परफेक्ट को पढ़ने के बाद आपके लिए ये एक इन्फॉर्मेशन है, बैंक एसएससी रेलवे की बैच आपके Competition Community के चारों सेंटर्स पे शुरू हो रहा है। कहाँ कहाँ पे भाई, चारों सेंटर्स कौन कौन सा भाई, तो दुर्ग, राजनांदगांव, बिलासपुर और रायपुर। और ये कब से शुरू हो रहा है, तो ये शुरू हो रहा है दोस्तों 15 मार्च 2023 से। कब से शुरू हो रहा है, 15 मार्च 2023 से शुरू हो रहा है। और साथ ही साथ इसमें एक और ऑफर है आपके लिए, बड़ा बेहतरीन ऑफर। यदि आप किसी भी एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, जैसे आप ADEO की तैयारी करते हैं, आप एसआई की तैयारी करते हैं, ठीक है, एसआई मेंस की तैयारी करते हैं, या और किसी भी वनडे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी करते हैं, तो आपके पास एक और सुनहरा ऑफर है। क्या सुनहरा ऑफर है? Competition Community आप सभी बच्चों के लिए, आप जैसे सभी तैयारी करने वाले बच्चों के लिए एक मेगा टेस्ट सीरीज़ का आयोजन करें, फ्री ऑफ कॉस्ट, बिल्कुल निःशुल्क। इसमें कहीं भी किसी भी प्रकार का कोई भी हिडन चार्ज भी इंक्लूड नहीं, बिल्कुल निःशुल्क है, ठीक है। अब ये कब हो रहा है भाई, मेगा टेस्ट सीरीज कब हो रहा है, तो मेगा टेस्ट सीरीज हो रहा है आपके फोर्टीन्थ ऑफ मार्च को। चौदह मार्च को ये आयोजित किया जा रहा है आपके चारों सेंटर्स पे। कहाँ कहाँ पे? बिलासपुर, रायपुर, दुर्ग और राजनांदगांव, इन चारों सेंटर्स पे ये आयोजित हो रहा है, ठीक है। अब इसमें पार्टिसिपेट करने का तरीका क्या होगा भाई? पार्टिसिपेट करने के लिए आपको Competition Community के वेबसाइट पे जाना होगा और वहाँ पे आप जैसे ही जाएंगे तो आपको फोर्टीन्थ मार्च को जो मेगा टेस्ट सीरीज होने का है इसका इन्फॉर्मेशन आपको वहाँ पे दिया गया है, ठीक है। उस इन्फॉर्मेशन वाले आइकन पे आप क्लिक करेंगे और क्लिक करके उसमें जाके खुद को अपना मोबाइल नंबर डाल के खुद को क्या करना है, फ्री ऑफ कॉस्ट रजिस्टर करना है। और फोर्टीन्थ ऑफ मार्च को आपके अप, आपको क्या करना है, अपने नियरेस्ट ब्रांच में जाके एग्जाम में टेस्ट में शामिल हो जाना है। और यदि आप अच्छा तैयारी करते हैं या आपकी तैयारी अच्छी खासी चल रही है तो आपके पास सुनहरा ऑफर है, क्या जीतने का, टैबलेट जीतने का और ऐसे बहुत सारे इनाम जीतने का भरपूर मौका है आपके पास। अब इसके दो फायदे हैं। पहला फ़ायदा क्या है कि ये पूरा का पूरा प्रोसेस निःशुल्क है। दूसरा फ़ायदा क्या है, इससे आपका सेल्फ इवेल्युएटिंग हो जाता है, यानी कि आपका स्वयं का मूल्यांकन हो जाता है कि आपकी तैयारी कैसी चल रही है और आपका कौन सा पेपर कितना अच्छा है, कितना वीक है, ठीक है। ये आपका फ्री ऑफ कॉस्ट मूल्यांकन हो जाता है। दूसरा बेनिफिट हो गया। तीसरे बेनिफिट की बात करें, तीसरा बेनिफिट ये है कि यदि आपका परफॉर्मेंस अच्छा रहता है तो साथ ही साथ जो आप एग्जाम सेंटर पे आने जाने का जो कष्ट उठाएंगे उसके बदले आपको ऐसे ढेर सारे पुरस्कार मिल जाएंगे, ठीक है। तो ये बिल्कुल ही आपको इसमें पार्टिसिपेट करना चाहिए, आप सभी बच्चों को इसमें बिल्कुल पार्टिसिपेट करना चाहिए, इस मौके को बिल्कुल भी गंवाना नहीं चाहिए। चलिए चलते हैं आगे। अब हम लोग बात करेंगे पास्ट परफेक्ट का। किसकी बात करेंगे? तो अब हम लोग बात करेंगे पास्ट परफेक्ट का। देखिए पास्ट परफेक्ट का ये स्ट्रक्चर आप बचपन से पढ़ते आ रहे हैं, ठीक है, और इसी के माध्यम से आप ट्रांसलेशन भी पढ़ते आए हैं। तो अब आपके एग्जाम में चूंकि ट्रांसलेशन आता नहीं, इस तरीके से आपसे स्ट्रक्चर पूछे नहीं जाते, तो हम इसकी बात नहीं करेंगे। हाँ, हम एक बात ज़रूर आपको बताना चाहेंगे जिसकी थोड़ी देर पहले हम आपके साथ चर्चा कर रहे थे। देखिए हैव फैमिली, हैव फैमिली होता क्या है भाई? तो देखिए ये वर्ब के कितने फॉर्म होते हैं? वर्ब के पांच फॉर्म होते हैं। पहला फॉर्म हैव, पहला फॉर्म क्या होता है भाई? हैव। वर्ब का सेकंड फॉर्म क्या होगा इसका? तो इसका सेकंड फॉर्म होता है हैड। इसी का थर्ड फॉर्म क्या होता है? इसका थर्ड फॉर्म फिर से होता है हैड। इसका फोर्थ फॉर्म क्या होता है? तो इसका फोर्थ फॉर्म होता है हैविंग। क्या होता है? इसका फोर्थ फॉर्म होता है हैविंग। और इसका पांचवा फॉर्म कौन सा होता है भाई? तो पांचवा फॉर्म होता है हैज, ठीक है। अब ये जो हैव फैमिली है इसको हम क्या बोलते हैं? इसको हम बोलते हैं हैव फैमिली। ये जो हैव फैमिली है, हैव फैमिली के बाद कहीं भी कोई भी वर्ब है उसको हमेशा और हमेशा कहाँ रहना होगा? उसको हमेशा रखते हैं हम लोग वर्ब के थर्ड फॉर्म में। कहाँ रखते हैं? वर्ब के थर्ड फॉर्म में। और कहीं भी हैव के साथ आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे, हैव यानी कि हैव फैमिली के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे, तो उसी को हम लोग बोलते हैं परफेक्ट। क्या बोलेंगे? इसी को हम लोग बोला करते हैं परफेक्ट। यदि वो हैज़ या हैव के साथ है, जैसे ये देखिए इसके साथ हो जिसका टेंस होता है प्रेजेंट, इसके साथ हो जिसका टेंस होता है प्रेजेंट, तो हैज़ या हैव के साथ हो तो उसी को बोलते हैं प्रेजेंट परफेक्ट। हैड के साथ हो, इस के साथ हो तो इसी को बोलते हैं हम लोग, इसी को हम लोग बोलेंगे पास्ट परफेक्ट, ठीक है। और हैविंग के साथ हो तो इसी को हम लोग बोलते हैं परफेक्ट, ठीक है। हैविंग के साथ हो तो भी हम लोग उसको क्या बोलते हैं, उसको उसको भी हम लोग बोलते हैं परफेक्ट, ठीक है। और इससे भी बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, बट आपके एग्जाम में, आपके एसआई मेंस में इससे क्वेश्चन नहीं देंगे। आपके बहुत सारे एग्जाम में आप देखिएगा कि ये हैविंग एक वर्ड लिखा होता है और इसके बाद यहाँ पे लिखना होता है आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म। इसमें भी बहुत सारे एरर पूछे जाते हैं, बट आपके एसआई मेंस में इससे क्वेश्चन एक भी देखने को नहीं मिलेंगे, तो इसमें आपको परेशान होने की बेवजह की कोई ज़रूरत नहीं है, ठीक है। अब आपको कुल मिला के यही याद रखना है कि इनमें से कोई भी हो, कहीं भी हो, इनमें इन पांचों में से कोई भी, पांचों मतलब हैव, हैड, हैड, हैविंग और हैज़, इन पांचों में से कोई भी आपको कहीं भी दिखाई दे तो इसके साथ आपको क्या यूज़ करना है, इसके साथ आपको हमेशा और हमेशा यूज़ करना है वर्ब का थर्ड फॉर्म। अब हम चूंकि हम लोग पढ़ रहे थे पास्ट परफेक्ट, क्या पढ़ रहे थे, चूंकि हम लोग पढ़ रहे थे पास्ट परफेक्ट, तो पास्ट परफेक्ट को आप याद कैसे रखेंगे? पास्ट परफेक्ट को याद रखने का बड़ा आसान सा तरीका है। हैड के साथ क्या यूज़ करना है, हैड के साथ आपको यूज़ करना है वर्ब का थर्ड फॉर्म। क्या यूज़ करना है आपको, यूज़ करना है इसके साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक है। बात समझ में आ गई। यही देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ है, नेगेटिव होगा तो इसके साथ नॉट लग जाएगा, इंट्रोगेटिव होगा तो ये आगे चला आएगा, ठीक है, इस तरीके से। बाकी कुल मिला के चीज़ें वही रहेगी, हेड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म, वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो हेड के साथ कहीं भी आपको वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे तो इसके इसको सीधा मानेंगे हम लोग, क्या मानेंगे, सीधा मानेंगे पास्ट परफेक्ट। अब इससे क्वेश्चन आते कैसे हैं सर, इसकी बात कीजिए तो देखिएगा कैसे कैसे क्वेश्चन आते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन यहीं पे आता है कि हेड कहीं भी लिखा रहेगा या हैज़ लिखा रहेगा या हैव लिखा रहेगा, ठीक है, यानी कि हैव फैमिली का कोई ना कोई मेंबर रहेगा और इसके बाद ये जो वर्ब का थर्ड फॉर्म आना चाहिए, इस थर्ड फॉर्म के स्थान पे आपको वर्ब का कोई भी दूसरा फॉर्म देखने को मिल सकता है। तो वहाँ पे गलती होती है, उसको इम्प्रूव करके ठीक करके लिखना होता है वर्ब के थर्ड फॉर्म में, ठीक है। एक गलती इससे पूछी जाती है। अब आगे बढ़ते हैं हम लोग यहाँ से। अब आगे इससे किस किस तरीके के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, आपको इसमें क्या क्या करना होगा, इन सभी चीज़ों को हम आपको समझाते हुए आगे ले चलेंगे। देखिएगा ध्यान से इसमें कैसे क्वेश्चन पूछा जाता है। आप इसमें देखेंगे आफ्टर का प्रयोग आपको देखने को मिलता है या बिफोर का प्रयोग देखने को मिलता है। अब आफ्टर का प्रयोग भी आपको दो प्रकार से देखने को मिलता है, ठीक है। आफ्टर का प्रयोग भी आपको दो प्रकार से देखने को मिलता है, बिफोर का प्रयोग भी आपको दो प्रकार से देखने को मिलता है। तो इन सभी की चर्चा हम आपके साथ करेंगे ताकि आपसे कहीं भी किसी भी प्रकार की कोई भी गलती चाहे या अनचाहे में न होने पाए। अब देखिएगा ध्यान से, आफ्टर के पहले इधर एक सेंटेंस लिखा होगा, आफ्टर के बाद एक सेंटेंस लिखा होगा।
इसी प्रकार से आफ्टर के बाद यहाँ पे देखिएगा दो सेंटेंस लिखा होगा और दोनों पास्ट का होगा। बिफोर के पहले एक सेंटेंस लिखा होगा, बिफोर के बाद एक सेंटेंस लिखा होगा और दोनों ही सेंटेंस पास्ट का होगा। बिफोर के बाद इस तरीके से दो सेंटेंस लिखे होंगे और दोनों ही सेंटेंस आपको पास्ट में लिखे हुए दिखाई पड़ेंगे। जरा ध्यान दीजिएगा, हम थोड़ा सा यहाँ पे अपनी स्पीड को स्लो कर रहे हैं ताकि आप आसानी से समझ सकें। अब इसको याद कैसे रखेंगे, सबसे पहले इसके फॉर्मूले को हम लोग सीखते हैं। देखिएगा यहाँ पे आफ्टर के बाद जो भी सेंटेंस आता है इसको हम लोग रखते हैं हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में, अर्थात पास्ट परफेक्ट में। और आफ्टर के पहले जो सेंटेंस लिखा जाता है इसको हम लोग रखते हैं वर्ब के सेकंड फॉर्म, अर्थात पास्ट इंडेफिनिट में। अब यदि आफ्टर के बाद ही दोनों सेंटेंस आ जाए, आफ्टर के बाद दोनों सेंटेंस आ जाए तो क्या करेंगे, ये जहाँ पे लिखा है वहीं पे रखेंगे। आफ्टर के तुरंत बाद जो सेंटेंस आएगा उसको हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में ही रखेंगे, अर्थात पास्ट परफेक्ट में ही रखेंगे। और ये जो था ये चलाएगा यहाँ पे, ये चलाएगा यहाँ पे। बिफोर के साथ आफ्टर का रिवर्स केस होता है। क्या केस होता है, तो देखिए आफ्टर के बाद आता है हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, बिफोर के पहले आएगा had plus third form, before के पहले आएगा हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म, ठीक है। और बिफोर के बाद आएगा यहाँ पे वर्ब का सेकंड फॉर्म। और यदि दोनों बिफोर के बाद आ जाए तो, तो ये जैसे है वैसे ही रहेगा, और ये जो हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म था ये यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। इसको अच्छे से समझना दोस्तों, इससे बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं और आपके सभी एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, इसलिए आपके एसआई मेंस में भी क्वेश्चन इससे रहेंगे ही रहेंगे। तो इस अपराधी को पकड़ना बिल्कुल ठीक तरीके से समझिए, जैसा कि आप एसआई बनने के बाद बड़े-बड़े अपराधियों को, जैसे यूपी में आजकल आप देख रहे हैं जब से योगी जी आए हैं बड़े-बड़े क्रिमिनल धराशायी हो रहे हैं, ठीक है। इसी तरीके से आपको भी एसआई बन के क्या करना है, जहां कहीं भी अपराध हो सबको एकदम नॉकआउट कर देना है एकदम, ठीक है। अब आ जाइए, तो अपराधी को पकड़ने के पहले आपको ये सब पकड़ना होगा। ये सब फिलहाल आपके एग्जाम में अपराधी के रूप में आपको दिखाई देंगे। तो इनको आप कैसे कंट्रोल करेंगे, कंट्रोल करने का तरीका सीखिए। अब इनको याद रखने का तरीका सीखिए। देखिए सबसे पहले आपको दो सेंटेंस दिखाई देगा, दो सेंटेंस दिखाई देगा। कितने सेंटेंस? दो सेंटेंस आपको दिखाई देंगे और दोनों ही सेंटेंस पास्ट के होंगे, यानी कि ये भी पास्ट का और ये भी पास्ट का, ये भी पास्ट का और ये भी पास्ट का, ये दोनों का दोनों किसका रहेगा, पास्ट का रहेगा, ठीक है। चलिए अब दोनों अच्छी बात है, पास्ट वाला है भाई। अब पास्ट का होगा तो वर्ब का सेकेंड फॉर्म आना चाहिए, ठीक है, या वॉज वर्ब के साथ आईएनजी फॉर्म आनी चाहिए, ऐसा कुछ भी नहीं। अब इसमें क्या क्या दिखाई देगा जरा ध्यान दीजिएगा। यदि आफ्टर आपको दिखाई दे, क्या दिखाई दे, यदि आपको यहाँ पे आफ्टर का प्रयोग दिखाई दे तो सीधा याद रखना है, आफ्टर के बाद जो पहला सेंटेंस आएगा, आफ्टर के बाद जो पहला सेंटेंस आएगा वो रहेगा हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में, वो रहेगा हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में। और बिफोर के साथ यही चीज़ उल्टा होगा, बिफोर के ठीक पहले जो आएगा वो रहेगा हैड प्लस थर्ड फॉर्म में, बिफोर के ठीक पहले जो आएगा वो रहेगा हैड प्लस थर्ड फॉर्म में, या बिफोर के तुरंत बाद जो आएगा वो रहेगा सेकंड फॉर्म में। आपको इसको इस तरीके से याद रखना होगा।
फिर से हम आपको बताते चलें, फिर से हम आपको यहाँ पे बताते चले क्या रहेगा भाई, आफ्टर के ठीक बाद जो सेंटेंस रहेगा उसे हम लोग लिखेंगे हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में, जबकि बिफोर के ठीक बाद जो सेंटेंस रहेगा उसको हम लोग लिखेंगे वर्ब के सेकंड फॉर्म में। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये देखिए ये आ गया यहाँ पे वर्ब के सेकंड फॉर्म में, और यही काम यहाँ भी देखिए वर्ब के सेकंड फॉर्म में। ठीक है, और अब देखिए आफ्टर के ठीक पहले जो सेंटेंस रहेगा वो रहेगा कहाँ पे, वर्ब के सेकंड फॉर्म में, और आफ्टर के बाद ही यदि दोनों सेंटेंस आ जाए तो दूसरा सेंटेंस रहेगा सेकंड फॉर्म में, बिफोर के बाद ही यदि दोनों सेंटेंस आ जाए तो दूसरा सेंटेंस रहेगा हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में। ठीक, बात समझ में आ गई। तो इस तरीके से हम लोग इसको बनाने का, याद रखने का प्रयास करेंगे। अब इनको समझने के बाद चलते हैं, इन पर आधारित कुछ क्वेश्चन को हम लोग बनाने का प्रयास करते हैं। तो अब आइए देखते हैं कि इस पर आधारित कौन सा क्वेश्चन है, किस तरीके से हम लोग इनको बनाएंगे। तो यहाँ पे देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको इस क्वेश्चन में क्या दिखाई दे रहा है, इस क्वेश्चन में आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है बिफोर। बिफोर के बाद देखिए ये रिच्ड क्या है भाई, तो ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। कौन सा फॉर्म है, ये है वर्ब का सेकंड फॉर्म। अब यहाँ देखिए आपको क्या दिखाई दे रहा है, वॉज दिखाई दे रहा है, और ये क्या दिखाई दे रहा है, लेफ्ट दिखाई दे रहा है। ठीक है, जबकि यहाँ पे क्या होना चाहिए था, इस पार्ट में बिफोर के बाद जो आता है तो बिफोर के बाद आने वाला पहला सेंटेंस किस में रहता है भाई, तो पहला सेंटेंस लिखते हैं वर्ब के सेकंड फॉर्म में, और इसके पहले वाला किस में रखते हैं, तो उसको हम लोग रखते हैं हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में। किस में रखते हैं, हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में रखते हैं। तो यहाँ पे आपको अभी फिलहाल क्या दिखाई दे रहा है, वॉज वर्ब के साथ क्या दिखाई दे रहा है, वॉज वर्ब के साथ आपको ये वर्ब का थर्ड फॉर्म दिखाई दे रहा है जो पैसिव स्ट्रक्चर को एक्सप्रेस करता है। तो यहाँ पे करना क्या होगा आपको, यहाँ पर आपको करना होगा हैड, हैड के साथ क्या रखना होगा, वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो ये देखिए हैड के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आपको कहाँ दिखाई दे रहा है, ऑप्शन नंबर बी में। तो इस क्वेश्चन का आपका आंसर क्या बनेगा, इस क्वेश्चन का आंसर आपका बनेगा ऑप्शन नंबर बी, राइट। क्या बनेगा, ऑप्शन नंबर बी बनेगा। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन में। अगला क्वेश्चन जरा ध्यान से देखिएगा, इसमें आपको क्या दिखाई दे रहा है, आफ्टर। क्या दिखाई दे रहा है, आफ्टर। तो आफ्टर के तुरंत बाद जो सेंटेंस आता है उसको हम लोग किस में रखते हैं, उसको रखते हैं हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में। किस में रखते हैं, हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में रखते हैं। अब आ जाइए देखिए यहाँ पे ये है हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो आफ्टर के बाद वाला सेंटेंस यदि हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में है तो इसके पहले वाले सेंटेंस को कहाँ रखते हैं, वर्ब के सेकंड फॉर्म में। और यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है, हैज के साथ स्टार्टेड लिखा हुआ है, हैज के साथ स्टार्टेड है, इसलिए ये कहाँ आपको दिखाई दे रहा है, ये आपको दिखाई दे रहा है वर्ब के थर्ड फॉर्म में। तो हैज है प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ये प्रेजेंट परफेक्ट है जो गलत हो गया। क्या लिखना था आपको, लिखना चाहिए सिर्फ और सिर्फ सेकंड फॉर्म। तो ढूंढ लीजिए सेकंड फॉर्म है कहीं पे। इस क्वेश्चन में हम लोगों को बताना था एरर कहाँ पे, तो हैज स्टार्टेड वाला फॉर्म देख लीजिए, हैज स्टार्टेड कहाँ पे लिखा है, यहाँ पे लिखा है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर। क्या हो जाएगा, इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन को देखिए, इस क्वेश्चन में क्या आपको दिखाई दे रहा है, यहाँ पे आपको आफ्टर दिखाई दे रहा है। अच्छा, आफ्टर से ही सेंटेंस की शुरुआत हो रही है और बाकी दोनों का दोनों सेंटेंस आफ्टर के बाद ही आपको यहाँ पे लिखा हुआ दिखाई दे रहा है। देखिए आफ्टर के बाद ये पहला सेंटेंस है, ठीक है, और आफ्टर के बाद ये दूसरा सेंटेंस है, ठीक है। तो आफ्टर के बाद जो पहला सेंटेंस आता है उसको हम लोग किसमें रखते हैं, उसको हम लोग रखते हैं हैड प्लस वर्ब के थर्ड फॉर्म में। तो यहाँ देखिए ये हैड तो दिखाई दिया, लेकिन ये एट क्या है भाई, एट है वर्ब का सेकंड फॉर्म। कौन सा फॉर्म है, तो ये आपका वर्ब का सेकंड फॉर्म। तो करना क्या होगा, इसको बनाना होगा थर्ड फॉर्म में। तो यहाँ पे एट के स्थान पे लिखना चाहिए ईटेन। एट के स्थान पे इसका करेक्ट फॉर्म क्या बनेगा, तो एट के स्थान पे इसका करेक्ट फॉर्म बनेगा ईटेन, ठीक है। अब आ जाइए चेक कर लीजिए, ये वाला पार्ट देखिए कहाँ पे लिखा हुआ है, क्योंकि ये कॉमन एरर का पार्ट है। आपको इस क्वेश्चन में बताना है कि गलती है कहाँ पर, ठीक है। तो आ जाइए चेक करते हैं हम लोग, ईटेन वाला पार्ट कहाँ पे लिखा हुआ है भाई, ate the lobster, ate the lobster ये लिखा हुआ। अब आप में से कुछ बच्चों को यहाँ पे परेशानी हो गई, सर ये लॉबस्टर क्या होता है। लॉबस्टर का मतलब होता है एक प्रकार का झींगा मछली, ठीक है। अब जो मछली खाते होंगे वो शायद झींगा को समझ पाते होंगे, जो लोग नहीं समझ पाते वो लोग ऐसा समझिए ये एक प्रकार का समुद्री जीव है जिसको लोग खाने के काम में यूज करते हैं, ठीक है, जिसको लोग खाया करते हैं, ठीक है, झींगा मछली। तो ये एट वाला पार्ट गलत था, तो इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर क्या बन गया, ऑप्शन नंबर सी बन गया। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं दोस्तों, बात करते हैं अगले क्वेश्चन की। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, he was unable to help me because he had been failed to arrange the money. अब देखिए इस क्वेश्चन का मीनिंग समझिए ठीक से। He was unable to help me, वो मेरी मदद करने में असमर्थ था, अयोग्य था, असमर्थ था, ठीक है। बिकॉज क्यों, क्योंकि he had been failed to arrange the money, क्योंकि वो पैसे का इंतजाम करने में असफल रहा, क्योंकि वो पैसे का इंतजाम करने में असफल रहा, सफल नहीं हो सका। अब जरा ध्यान दीजिएगा, अब देखिए जैसे कि अभी अभी थोड़ी देर पहले हमने आपको बताया कि दो सेंटेंस एक साथ आए और दोनों आफ्टर या बिफोर से कनेक्टेड हो, ठीक है। इसमें न तो आपको आफ्टर दिखाई दे रहा है न तो आपको बिफोर दिखाई दे रहा है, ठीक है। अब इसको दूसरे तरीके से समझिएगा, क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है रेयर केस में, हालांकि आपके एग्जाम में इस पैटर्न के क्वेश्चन के आने की संभावना नहीं है, फिर भी आपको समझा रहे हैं, क्योंकि गलती से भी यदि ये पैटर्न आपके एग्जाम में आ गया तो आप पास्ट परफेक्ट से, चूंकि ये जुड़ा हुआ रूल है और पास्ट परफेक्ट से पूछा जाने वाला एक भी क्वेश्चन आपसे छूटना नहीं चाहिए, इसलिए इस कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पे बता रहे हैं। अब जरा ध्यान दीजिएगा, यदि दो सेंटेंस आए तो दो सेंटेंस होगा, दोनों में कम से कम एक एक वर्ब होगा, ठीक है। तो पास्ट एंड डिफरेंट को पढ़ाते समय हमने आपको क्या बताया, पहला वर्ब पास्ट, तो उसके बाद आने वाले सारे वर्ब कहाँ रहेंगे, सारे वर्ब रहेंगे पास्ट में, राइट। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब आगे की बातों को ठीक से सुनिएगा, समझिएगा। अब यहाँ पे क्या कहा जा रहा है कि दो सेंटेंस है दोनों पास्ट का, यानी कि ये भी पास्ट का है और ये भी कहाँ है, ये भी पास्ट का है, ठीक है। दो वर्ब है, दोनों किसका है, पास्ट का है। अब आपको यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ ये चेक करना होगा कि दोनों में से पहले कौन सा कंप्लीट हो चुका था। दोनों में से जो काम पहले कंप्लीट हो चुका था, चाहे वो लेफ्ट में लिखा हो या राइट में लिखा हो, लेफ्ट में लिखा हो या राइट में लिखा हो, दोनों में से जो काम पहले कंप्लीट हो चुका था उसे बताने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे पास्ट परफेक्ट। क्या यूज़ करेंगे? उसे बताने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे पास्ट परफेक्ट। क्या यूज़ करेंगे? पास्ट परफेक्ट, यानी कि हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। और जो काम बाद में कंप्लीट हुआ था उसे बताने के लिए हम लोग यूज़ करेंगे वर्ब का सेकंड फॉर्म, यानी कि पास्ट इंडेफिनिट। बात समझ में आ गई। अब जरा ध्यान दीजिएगा, वो मेरी मदद करने में असमर्थ था, ठीक है, असमर्थ था क्योंकि वो पैसे का इंतजाम करने में असफल रहा, पैसे का जुगाड़ नहीं कर सका, ठीक है। तो पहले पैसे का जुगाड़ नहीं कर सका, इसके बाद वो मेरी मदद करने में असफल रहा। तो पहले कौन सा काम हुआ मदद करने के लिए? पहले ये जो व्यक्ति था, ये जो व्यक्ति था, ये व्यक्ति क्या किया भाई? तो पहले पैसे का जुगाड़ किया, ठीक है। जुगाड़ करने में सफल होना असफल होना ये एक अलग बात है, लेकिन पहले कौन सा काम हुआ? तो ये अरेंजमेंट का काम हुआ, पैसे का जुगाड़ करने में असफल रहने का काम हुआ। अब चूंकि ये काम पहले हुआ इसलिए इसको हम लोग रखेंगे पास्ट परफेक्ट में, और पास्ट परफेक्ट का सीधा मतलब है हैड प्लस वर्ब का थर्ड फॉर्म। आइए जरा चेक कीजिए, यहाँ देखिए आपको हैड दिखाई दे रहा है, अब ये बिन आपको दिखाई दे रहा है, बिन क्या होता है? ये भी है वर्ब का थर्ड फॉर्म। फेल्ड क्या है? ये भी है वर्ब का थर्ड फॉर्म। तो बिन के साथ वर्ब का थर्ड फॉर्म आए तो ये होता है पैसिव स्ट्रक्चर। यहाँ से क्या करना होगा, सिंपली यदि यहाँ से हम लोग इस बिन को रिमूव कर दें, इस बिन को यदि हम लोग यहाँ से रिमूव कर दें तो हमारा सेंटेंस बिल्कुल सही हो जाएगा। तो अभी आप उठाइए बिन फील्ड वाला ऑप्शन, देखिए कहाँ पे लिखा हुआ है, वही एरर का पार्ट होगा। तो यहाँ पे देखिए लिखा हुआ है बिन फील्ड, क्या कहाँ लिखा है? ऑप्शन नंबर ए में लिखा है। ऑप्शन नंबर ए में बिन फील्ड वाला बात लिखा गया है, वर्ड लिखा गया है। तो यही होगा हमारा करेक्ट आंसर, यही होगा हमारा करेक्ट आंसर, ठीक है। इसी के साथ हम लोग क्या करेंगे भाई, अब आज फिर से इस इंफॉर्मेशन को आपको रिपीट कर दें। एसआई मेंस और ADEO का जो बैच है ये थर्टीन ऑफ मार्च 2023 से लॉन्च हो रहा है आपके Competition Community के चारों सेंटर्स पे, रायपुर, बिलासपुर, दुर्ग और राजनांदगांव। जिसके सुबह के बैच की टाइमिंग क्या होगी भाई, तो सुबह के बैच की टाइमिंग होगी सात से साढ़े नौ और शाम के बैच की टाइमिंग होगी छः से साढ़े आठ, ठीक है। तो इस मैसेज को दूसरे लोगों तक पहुंचाना बिल्कुल भी ना भूलें। और यदि आप चाहते हैं कि और भी इससे और भी बेहतर तरीके से आप सीखें और भी ज़्यादा डिटेल में सीखें, सभी टॉपिक्स को ऐसे ही और भी आसान तरीके से बना के आपको सिखाया जाए, समझाया जाए, बताया जाए, तो आप हमारे बैचेज को ज्वाइन कर सकते हैं, ठीक है। इसके बाद मिलते हैं हम लोग अपने अगले वीडियो में, तब तक बने रहिए हमारे साथ और हमारे सभी वीडियोज़ को देखते रहिए। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए Competition Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए link पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO।